असलाम वालेकूम कैसे हैं आप सब लोग में हूँ नताशा वकास आज की वीडियो में ने यह में अजीव किया है और बहुत ही असान से तरीके से कोई कंसीलर शंसीलर यूज ने किया बहुत ही ईजी साई मेकप है और इतना प्यारा सा लुक आप अजीव कर सकते हो बहुत ही अजीव किया है वह सब कुछ देखने के लिए पूरी वीडियो तो आपको टाइंस आए के वगए चलते हैं अपने वीडियो से आपको पसंद है मेकप रिमूवर उसकी मुदद से प्राइमर लगा रही हूं क्रिस्टीन का प्राइमर है और नावड़ेस मेरा बहुत बहुत प्राइमर है यह आपको नोज़रा रहा है इसके पैकेजिंग वडियो अगर आपने देख नहीं तो मैंने क्रिस्टीन की डिटेल वीडियो कि यह इसके ओपर अब लोग हो जाकर देख सकते हैं इस अजासर लगाती हूं कि प्राइमर जो होता है वह स्किन को मेकप के साइड इफ्रेक्ट से बचाता है क्योंकि रोज मेकप करना पड़ता है वीडियो के लिए तो प्राइमर के वज़ा से स्किन की बचत हो जाती है और इसकिन खराब नहीं होती इतना था तो मैं रिदा जैन की लाइफ लैक फांडेशन है इसलिए लगाती हूं कि यह ब्रैथ है आप आप उसकंट ज लोग नहीं हो मसा ज़ा भी नहीं है आपके थूणग फानी है मते इस पहले आपनी से पेल टोमन की सुखे लहां लगाया नहीं ही जानी जरूवत है यहां लगार में थोगाया थीक है यहां लगाया मैंने खीके नोसके आरा जरुवत है लिप्स के और जहां पर डिसकलरेशन है कहीं कोई सपोर्ट नदर आ रहे हैं सिर्फ वहां लगाया हलका सा यहां के दर्मियान में और आई ब्रोस के ब्रीजिस पर इस तरीकर से क्लाइट साई में कप करना है तो आई कप लगा लिया है बस सिर्फ यह गर्दन ब्लैंड करेंगे और इसे को पर हम मेकप करेंगे इतना अच्छा मेकप लुक आएगा भी आप देख लेना नोस पर मैंने नहीं लगाया था कि कुछ पर रहे जाएगा उसी से हम नोस की बेस बना लेंगे नोस पर आप ज़्यादा बेस लगा लेते हैं तो वह नोस से बेस और से यह देखें ऐसे और ऐसे ही से हम आइस के नीचे करूंगे ब्लैंड थोड़े दिर छोड़ोंगे उसके बाद अगें इसको इसको इसपंज से या किसी भी ब्रश से जिससे आपको ईजी लगता है उससे आप इसको कर लेना इस पंज से जो है वो बेस जादा अची बन होती है वह बहुत जादा लॉंग टाइम रहती है जली से फटती नहीं है वह बेस सेट हो गई है ग्लैमरस फेस का पैनकेक है और इसका नमबर है जिरो टूटा हुआ है खिर में ओपर से हलका सा लेके जितना मुझे जरूवत है बस लगा रही है यह जो काफी अच्छी है आ पर तो आपकी बेस स्वेटिंग नहीं करेंगी जिन लोगों के पास लूज फेस्ट पावडर या ट्रांस्लीशन नहीं है तो लोग इसको लेके हलका सा इसकर जाड़ के इसी को यूज कर लें ठीक है बड़े वाला फलाफी ब्रश लेके उससे आइस के नीचे और जहां जह लोग इनका फाउंडेशन इस पंजी लेना चाहते हैं तो जरूर बाय कर लें कि दुबारा फिर लगेगी नहीं से इसमें यह वाला शैड लेके पीछ सा इससे में ब्लश लगा रही हूं सेम ब्रश से मैं पाउडर लगाया था बिल्कुल हलका हलका सा लगांगी पर यहां मैं इस जगहां पर फिर जो कंटोरिंग लाइन होती है वहां पर लगा दूँके कंटोरिंग नहीं कर रही है जो मैंने ब्लश लिए उससे मैं कंटोरिंग के शेड करूंगी इस तरह के देखें यह नजर आगे आपको सेम और दूसरे तरह से भी सेम वैसे करोंगी पीछ सा शेड लेके और इस तरीके से में कंटॉरिंग कर लोंगी यानि कि कंटॉर भी हो जाएगा फेस और हमारा ब्लैश भी लाग जाएगा जितना हमें चाहिए आपके इसके पिग्मेंटेशन चेक कर लें कितना पिग्मेंटी रही है से उस तरीके से हलका सा माउंट लिया और यह वाल जगाओ को मैंने कंटॉर कर लिया ऐसे यह देखे आपको नजर आगया कि शेडव आगया एक तो पिक्चर अगरा लूँगी तो उसमेरा डबल मूह नहीं बढ़ा ग्सक्तुर्णिचिंच वयादना सब्सक्टल आधा लियुव द्चक्राइगा नहीं तो सब्सक्राइट ट्रीक कर लिए। उसमेर ईफ्वलें ओप्र व्लालें और बलूआ सबूए संधिकर लेकर नहीं लगाएं कि आपको पूरा मेकप रिमूव करना पड़े और वह चीज जो है आपके कांट्रोल से बाहर हो जाए इस तरीके से मैंने उंगली पे लिया हलका सा ऐसे और इसको मैंने लगाया आँखों के उपर दोनों आइसको बिल्कुल लाइट सा मैंने लगाया एस से यह देखें को समिट्रod है और इसको मैं अच्छे से ब्लेंड कर लेती हूं जिस इस आपके ब्लेंडिंग अच्ही आप इ। करना रिंग से करने मिडल से करने मिडल से अच्छी है ब्रश आपके बास से ब्रश से कर लें बहुत ही ईजी सा मेकप है जिन लोगों के लिए यह देखें हो गया बैंट पैलेट के अंदर एक शेट था गलीटर यह वाला यह देखें तो मैंने वह लिया था बिल्कुल इतना स जा सब्सक्राइब देखें हो ना होने के ब्रावर है एक उर इस नहीं पूल्क भागा लिया से जगा पर के अंदर से लिया फिंगर के ओपर यह आइस के नीचे लगा इस तरहीं कैशियम के मैं डालना आइज में लैंस और उसके लिए मुझे चाए कि मुझे जोह इना इस पिंक पिंक और पीची पीची सी लगे इस वजासे ये देखिए नहीं डाली और भी लगा लिया इसको में ब्लेंड कर लिया है साइट से हैं ये शेयर एंजीलिक और इसी से मैंने हाईलाइटर लगाया था उस लुक के अंदर भी इस तरीके से आप नदर आरे से में ये हाई से वहां पर रिदा जैन का ही ब्रो वेंडे मैंने सारे प्रोड़क्ट अल्मोस्त रिदा जैन के यूज़ किये तो इससे में अच्छा से कौम कर लेती है इसको इस तरीके से यह देखें और जहां पर मुझे लग रहा है कि गेप से तो बस वहां पर में इसको फिल कर दूँए अब देखते हैं कहां पर नदर आ रहा है यह दुझा पत्रोड नहीं झट्वाट रहा है तो उसके बाद ब्रो कारा लगांगे लगांगी के आप्र वर्रो कारा है सारे नाम्शामिस के में चुके हैं पर यह दॉता सा स्पूल है इसका ऑड़ आ यह दिखें इस तरीक नहीं लगा लिए ठीक है बस इतना साइब लगाना है कि इसको इस तरीके से कि बस खराब नहीं एज़ेश रहें बाबर रिफ्रेश्च ना करना पड़े हैं इसका नाएं और मैंने अक्सर वीडियो पर लेज़ गम लगा के छोड़ने लगी हूं ठीक है काशी सब्सक्राइब कर रही हूं आपके बास जो भी आप यूज कर सकते हैं बस तीन जोगर पर लगा रही है स्टार्टिंग पॉइंट और मिड बस यसे अई लगा रही हूं हलका असा लेशिस पे बहुत हलका सा कि बास जो नेचे बार लाइश पर मिस्रोस का फिक्सिंग कर नहीं है आप सिम्पली जग फेस जगदा टान कर लें उससे भी आपको को लाइनर रोटाइड लाइनर लोनकल लांग लास्टिंग हो जाता है और अब इसको में fix करने लगी हूँ, मैं अपने lashes के साथ starting से stuck करूँगी, आप दर्यान से करना चाहते हैं, बस जिस तरीके से आपको आती हैं, आप जिस तरीके से लगाने आती हैं, आप उस तरीके से लगा सकते हैं, ठीक है, यह देखें, अब यह मेरी apply होगी, अब इस मिया पर ने बड्याट में हैं फिर भी लिप का बिल्कुल राय नहीं करती क्रेक्स नहीं डालती हैं आपने देखा है मौस्ट्र विडियों में यह यूस करते हूँ, फिर भी मेरे लिप्स जो बलेक नहीं होते हैं, प्लेक ने पेराविन नहीं है, तो यह ने हलका से बाहर निका इस चीज नजर आ रहा है कि लेश लगे हुए है तो इस चिगाव को मैंने बिल्कुल नेश्टिरल करना है अच्छे से डिप कर दिया यह विदियों इसको इस तरीक़े से लेश के साथ मार्ज कर दिया करें देखे ऐसे बिल्कुल नोक से ब्रेश जाए आपने 002 करना है ठीक है जोन सा भी यूज़ करेंगे लेकर जीरो जीरो वाला यूज़ करना है तभी आप इस लेश में फरक देख लेंगे यह बिल्कुल बैलन्स हो गया और इसको भी करना है अबने बैलन्स ऐसे लगाते हैं वह सब मैं आपको अल्रीडे सिखाया है और प्रॉपर मैं लेश के साथ मैंने लगाया है और यहां से जाके एसे कर दिया मैंने भी। सिखाली हैं दुसरेस कचोarta शक्ता कर दिया है तोनोंgrassलेश तेख से प्रास्टाच कर दिया इसे मिल्कुल लाइच सा लाहाना है ृत्रा चाल तड़को श्वक्री जीरो ब्रॉण bend का साल वाटर लाइन के साथ साथ न्यूट पैंसिल है तो वह में अंदर लगा रहे हूं आइस के ताके आइस जहें और खुली-खुली लगे यह देखें अगर यह नहीं है तो आप क्राइलोन की जो आइवरी इस्टिक मिलती है वह भी लगा सकते है तो यह वाले जुल्री पे पर तरफ चली गई है तो यह मैं इस वाली कावन में डाल रही हूं विद्वकल नाजुक सी है मैंने ओनलाइन किसी पेज चली थी मुझे निपता कि वह पेज का लिंक कहा चला गया क्यों क्यों कि पहन सकते हैं इस तरह कि मैंने जेम्स ज्योवल से मंगवाई थी ऑनलाइन इस पर दोंगे में डिस्क्रिप्शन बोक्स में बहुत प्यारी लग दी तो मैंने लिए लग लगी हूं कि नकाम कोशिश करकर थक गई में कर्ल डालने की पर कर नहीं डेले मेरे बालों में तो बस मैंने पीने लगा कि इसको जोड़ दिया है तो बस यह मेरी फाइनल मेकप लुक है आज की मेकप लुक है आपको अच्छी लगे होगा आपको क्लोस से दिखा देती हूं केट आई- बैंक काटना आपको सिखाया है तो नहीं हुआ मेरे से लेकिन खेर आई-मेकप में दिखा देती हूं कितना नीट यह लेशिस देख लें आप हाइलाइटर देख लें सब चीज ओन पॉइंट है बाकि आप लोग गोल्ड की कोई चीज पहना चाते हैं तो वह पहन सकते हैं स तो थोड़े से हैं पर आप लोग कर सकते हो तो वाकि कमेंट कर देना नीचे और इंशाला मिलेंगा अपसे नेक्स वीडियो में तब तक लखेंगा अपने देख सारा ख्याल अलाहाफेश